सो, अभी हो रहे हैं सुबह के आठ पाँच और मेरा ब्रश हो चुका है। पीकू स्कूल जस्ट अभी गई है मतलब आज उसको थोड़ा लेट हो गया था। आ, वही बच्चों को खिलाने वगैरह में तो अब मैं बैठूँगी नहीं क्योंकि बैठ जाती हूँ तो चीज़ें लेट हो जाती हैं और आज आप लोगों के साथ रूटीन भी शेयर करना है उसका फीडिंग का उसके फुल डे का। तो फटाफट से उसको उठाते हैं क्योंकि वो जनरली आठ बजे तक उठ जाती है बट आज वो उठी नहीं है। तो एक मैं सोच रही हूँ उसको उठा दूँ क्योंकि फिर बच्चों को जुकाम वगैरह हो जाता है, वो टाइम से नहीं उठते तो। और एक बार जब वो उठ जाएगी और उसकी मालिश वगैरह हो जाएगी, फिर उसके बाद बात के बाद उसको मैं सुला दूँगी फिर से। तो चलिए फिर ये तो जग रही है, ये तो जग रही है। गुड मॉर्निंग कुकू गुड मॉर्निंग बच्चा। दीदी गई स्कूल। चलो अभी ये उठ गई हैं तो अब फटाफट से इनकी मालिश कर देते हैं क्योंकि इनका रूटीन है एट टू एट थर्टी इनकी मालिश हो जाती है मॉर्निंग में दीदी के जाने के बाद। तो बस अभी फटाक से इनको उठाते हैं। गुड मॉर्निंग। यहाँ पे कुकू उठ गई थी तो मैंने फटाफट से आठ बजे इसकी मालिश होती है तो मैं फटाफट से इसके मालिश के लिए आ गई थी यहाँ पर, क्योंकि मॉर्निंग में मेरा सारा काम जनरली हो ही जाता है टिफ़िन वगैरह का। तो बस अब इसकी मालिश और इसकी बाथिंग वगैरह है तो बस अब यहाँ पे मैं इसको अच्छे से मसाज दूँगी और इस टाइम पे बच्चे अपनी मसाज बहुत अच्छे से इंजॉय भी करने लग जाते हैं। तो बस उनको टच पता चल जाता है और वो उस टाइम पे मस्ती भी करने लग जाते हैं बहुत अच्छे से इंजॉय करती है वो अपनी मालिश। बस हाँ ये होता है कि जब बच्चों के फेस पे हाथ जाता है ना तो थोड़ा सा उनको लगता है कि फेस पे मत <laughs> मुझे लगाओ और अदरवाइज़ वो बहुत अच्छे से इंजॉय करती है मालिश यहाँ पर। और ये देखिए मैं स्टेप बाय स्टेप उसकी मालिश कर रही हूँ। वन month के बाद से ही मतलब स्टार्टिंग से ही मैं इसकी मालिश खुद ही से करती हूँ। एक तो एक महीने आंटी आई थी इसकी मालिश के लिए, बट वो तो वन टाइम ही करती हैं, बट मैं दिन में दो से तीन बार कोशिश करती हूँ कि इसकी मालिश हो जाए। और जब बच्चे 5 month के हो जाते हैं ना तो <laughs> अलटने पलटने भी बहुत अच्छे से लग जाते हैं और उनकी ग्रिपिंग पावर इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है ना कि जो कुछ भी पकड़ लेते हैं वो छोड़ने का नाम तो बिल्कुल लेते ही नहीं है। तो ऐसी कुछ आजकल ये हो गई है। और बस इस टाइम पे, और बस इस टाइम पे ये मैडम अपनी मालिश का मज़ा ले रही हैं। और इस टाइम पे मैं फाइव टू टेन मिनट्स इसकी मालिश में देती हूँ। उसके बाद फिर इसको कपड़े वपड़े पहना के थोड़ी देर इसके साथ इस तरह से मस्ती होती है मॉर्निंग में। मैडम का मूड अच्छा होता है क्योंकि वो रात को अच्छे से सो के उठी होती है। तो बस अब इनको हम इस तरीके से हम माँ बेटी मस्ती कर रहे हैं क्योंकि दीदी स्कूल जा चुकी है तो डिस्टर्बेंस करने वाला कोई है नहीं, वो रहती है ना तो उसको रुला देती है। और मालिश होने के थोड़ी देर बाद मस्ती करते हैं। मस्ती करने के तुरंत बाद मैं उसको नहला देती हूँ, मतलब वन आवर का गैप लेती हूँ। और यहाँ पे मैं क्लिप शूट करना भूल गई थी बात का, तो वो मैं शूट नहीं कर पाई हूँ। और यहाँ पे हम और मेरे हस्बैंड दोनों मिलकर ही इसको नहलाते हैं। तो यहाँ पे मैडम नहा के आ गई हैं और अब मैडम को हम लगाएंगे अच्छे से क्रीम।
और अच्छे से पाउडर और मैडम हो जाएँगी हमारी रेडी। तो यहाँ पे मैं कुकू को और पीकू को दोनों को ही ममा अर्थ के प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ शुरू से और ममा अर्थ के प्रोडक्ट दोनों ही बच्चों को मुझे बहुत अच्छे से सूट हुए हैं और मुझे भी, भी बहुत अच्छा फील होता है ये प्रोडक्ट लगाने के बाद। दिन भर स्किन बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज रहती है और कोई कंप्लेन नहीं है मेरा इसके साथ क्योंकि मैं पीकू को भी यूज़ कर रही हूँ टिल वो भी सिक्स ईयर की हो जाएगी कंप्लीट। और ये इसको भी मैं शुरू से ही ममा अर्थ का प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ तो मेरे लिए तो बहुत अच्छा रहा है और अभी भी मैं आगे भी वही यूज़ <laughs> करूँगी और यहाँ पे मैं उसको पहनाने की कोशिश कर रही हूँ कपड़े और वो मुझे परेशान करने में लगी हुई है। वो मतलब कपड़े पहनने में वो थोड़ी सी वो प्रॉब्लम करती ही करती है क्योंकि उसको हर चीज़ तो इस टाइम पे बच्चों को मुँह में डालना रहता है। इस एज में जब बच्चे फोर टू फाइव month के हो जाते हैं ना तो वो हर चीज़ अपने मुँह में डालते हैं, इस वजह से उनको इन्फेक्शन भी हो जाता है बहुत टाइम तो बच्चों को, क्योंकि उनकी सराउंडिंग में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो उतनी साफ़ नहीं होती हैं और वो हर चीज़ों को मुँह में डाल लेते हैं। और यहाँ पे हमारी मैडम हो गई हैं रेडी इस तरीके से। अब यहाँ पे हम इसको थोड़ी देर बाद ये फीट लेगी, फीट लेने के बाद मैडम हमारी सो जाती हैं। और कुकू जो है वो मतलब दिन में बहुत ज़्यादा तो नहीं सोती, जब भी मैं उसको सो के वहाँ से हटती हूँ टेन टू फिफ्टीन मिनट में ही वो उठ जाती है। तो बस अब थोड़ी देर में ये सो गई है फीड लेने के बाद। अभी वो टोटली मेरे ही फीड पे डिपेंड है। मैं नेक्स्ट मंथ उसका प्लान कर रही हूँ कि उसका घर में ही सेरेलेक बनाऊँ, होममेड सेरेलेक उसको मैं दूँ। तो बस अब एक दो दिन में मैं प्लान करूँगी होममेड सेरेलेक का जो घर में बनाऊँगी मैं, क्योंकि अब वो सिक्स month की जब वो हो जाएगी तब से मैं उसको स्टार्ट कर दूँगी, क्योंकि बस अब कुछ दिनों में ही वो सिक्स month की हो जाएगी। मतलब अभी है टाइम बट जल्दी ही वो सिक्स month की हो जाएगी, तब तक बनाने में प्रोसेस करने में टाइम लगेगा। और यहाँ पे पिक्कू स्कूल से आ जाती है और ये भी उठ गई थी सो के, तो दोनों लोग खेल रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। मैं इस तरह से नीचे बेडिंग लगा कर रखती हूँ क्योंकि मैं अगर साइड में किचन में कभी इधर उधर जाती हूँ तो फिर वो तो उसे चोट ना लगे इसलिए। और ये नाइट टाइम है, यहाँ पे ये सो, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि नाइट टाइम है और अभी भी ये फीडिंग पर ही डिपेंड है। तो यहाँ पे मैं मालिश करने के बाद इसको अच्छे से सुला देती हूँ। ये ग्यारह बजे तक रात में आराम से सो जाती है और पूरी रात अच्छे से सोती है। रात में एक दो बार बच्चे उठ के फीड लेते हैं, वो नॉर्मल।